तेजस्वी यादव के भव्य जन्मदिन की तैयारी चल रही है। मतलब कि तेजस्वी यादव का केक कहां कटेगा? तो तेजस्वी यादव का केक 250 करोड़ के जेट विमान में कटेगा। 250 करोड़ के नए जेट विमान में तेजस्वी यादव हवा में उड़ते हुए केक काटेंगे। यह सब बात जो भारतीय जनता पार्टी के पूर्व उप मुख्यमंत्री कह लीजिए या राज्यसभा सांसद कह लीजिए सुशील कुमार मोदी कह रहे हैं। सुशील मोदी सवाल पूछते हैं कि Nitish Kumar को 250 करोड़ रुपए के जेट प्लेन की जरूरत क्या पड़ गई, जबकि पूरे बिहार में जेट प्लेन मात्र चार जगहों पर ही उतर सकता है, उसको हर जगह उतारा भी नहीं जा सकता। और इतने दिन में जब उनको हेलीकॉप्टर की जरूरत नहीं पड़ी, लीज पर लेकर जब तमाम राज्य जैसा करते हैं वैसा ही बिहार सरकार भी करती है और उसी हेलीकॉप्टर से काम चल रहा था, तो फिर 250 करोड़ के जेट प्लेन की जरूरत क्या? क्या तेजस्वी यादव का जो केक है जन्मदिन का, उसको हवा में उड़ते हुए चमचमाते हुए जेट प्लेन में 250 करोड़ के जेट प्लेन में काटना है? यह सवाल सुशील मोदी पूछ रहे हैं। आगे हम इसी पर बातचीत करेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सुशील कुमार मोदी इस समय जदयू और राजद को निशाने पर लिए हुए हैं। सबसे बड़ा कारण है कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar की कैबिनेट ने ऐलान किया कि बिहार सरकार एक जेट प्लेन और एक हेलीकॉप्टर खरीदेगी। अब जेट प्लेन को लेकर तमाम बातें कही जा रही हैं। विपक्ष जो कि भारतीय जनता पार्टी है वो कह रही है कि आखिरकार 250 करोड़ के जेट प्लेन की जरूरत क्या है। सुशील मोदी गिना रहे हैं कि पूरे बिहार में जेट प्लेन मात्र चार जगह उतर सकता है, मात्र चार जगह ही उसको उतरने की सुविधा है, तो आखिरकार जेट प्लेन क्यों खरीदा जा रहा है? 250 करोड़ रुपए के जेट प्लेन की जरूरत क्या है? सुशील मोदी बताते हैं कि अब तक लीज पर लेकर हेलीकॉप्टर जो था बिहार सरकार काम कर रही थी, काम चल रहा था, तो फिर अंतिम दौर में जेट प्लेन की जरूरत क्या पड़ गई? और तब इसके बाद सवाल पूछते हैं कि क्या तेजस्वी यादव के जन्मदिन का केक हवा में उड़ते हुए चमचमाते जेट प्लेन में बैठकर Nitish Kumar कटवाएंगे? अब इसी के बाद से चर्चा चल पड़ी कि क्या Nitish Kumar Tejashwi यादव के जन्मदिन के अवसर पर केक कटवाने के लिए 250 करोड़ रुपया खर्च करके जेट प्लेन खरीद रहे हैं। हालांकि अपने आप में एक तंज है, कटाक्ष है Nitish Kumar पर, तेजस्वी यादव पर, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता अब हमलावर हैं। Nitish Kumar तेजस्वी यादव से सवाल पूछ रहे हैं कि 250 करोड़ रुपए के जेट प्लेन में बैठकर क्या तेजस्वी यादव के जन्मदिन का केक कटवाना है? क्या तेजस्वी यादव को 250 करोड़ रुपए का jet plane Nitish Kumar gift दे रहे हैं कि उसी 250 करोड़ रुपए के जेट प्लेन में बैठकर Nitish Kumar तेजस्वी के जन्मदिन पर केक कटवाएंगे?
सुशील मोदी कहते हैं, इसके पहले नेता प्रतिपक्ष विधानसभा के विजय सिन्हा कह चुके हैं कि तमाम जो दूसरे राज्य हैं, कई राज्य लीज पर लेकर हेलीकॉप्टर और जहाज काम चलाते हैं। बिहार सरकार भी हेलीकॉप्टर को लीज पर लेकर काम चला रही थी, काम चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी। तो अचानक Jet Plane की और हेलीकॉप्टर की जरूरत क्या पड़ गई? इधर Nitish Kumar ने कहा है कि जो लोग अनाप शनाप बोल रहे हैं, मतलब कि उनके ऊपर टीका टिप्पणी कर रहे हैं, उन लोगों के बारे में उनको आश्चर्य होता है, क्योंकि Jet Plane, जेट विमान और हेलीकॉप्टर वो खरीदेंगे तब तो वो सबके लिए होगा। उनके कहने का मतलब है कि हो सकता है कल सत्ता में भाजपा आए, हो सकता है कल किसी नेता को जरूरत पड़े, तो बिहार सरकार का जो जेट विमान होगा, बिहार सरकार का जो हेलीकॉप्टर होगा, वो तो उसके भी उपयोग में आएगा, उसके लिए भी काम करेगा। और इसी बात पर Nitish Kumar कहते हैं कि उनको तो आश्चर्य होता है कि आखिरकार लोग क्या-क्या बात कर रहे हैं। फिलहाल Nitish Kumar के कैबिनेट के द्वारा जेट विमान और हेलीकॉप्टर को खरीदने की मंजूरी दी गई। उसके बाद से तमाम प्रकार के सवाल उठने लगे। सुशील कुमार मोदी ने मौका देकर एक तगड़ा सवाल दाग दिया, या कह लीजिए कि तगड़ा कटाक्ष कर दिया कि क्या तेजस्वी यादव के जन्मदिन का केक Nitish Kumar उसी चमचमाते हुए 250 करोड़ के जेट विमान में बैठकर कटवाएंगे और केवल तेजस्वी के जन्मदिन पे केक काटने के लिए 250 करोड़ रुपए का जेट विमान बिहार सरकार खरीद रही है। बाकी अब जेट विमान और हेलीकॉप्टर को लेकर बिहार में लड़ाई छिड़ी हुई है। विपक्ष कह रहा है कि जो Nitish Kumar है वो केवल 250 करोड़ 300 करोड़ रुपया तेजस्वी यादव के कहने पर बर्बाद कर रहे हैं। इधर सरकार कह रही है कि उससे सबको जरूरत पड़ेगी, सबके लिए ही वो अच्छा होगा, तो आखिरकार इसका विरोध क्यों हो रहा है? अब आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। आगे जो तमाम जानकारी आएगी हम आप तक पहुंचाएंगे। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।